हालो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं आपका चैनल शेयर बजार वितायूश और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में आरके स्वामी आईपियो और भी बहुत सारे आईपियो जो दोस्तों आप अब आक्शन में को देखने को मिलेंगे आज है 4 मार्च और इस वीडियो में तरह सारे आईपियो उसकी बारे में मुक्का प्रोटीन्स का आज का दिन आखरी है तो बिल्कुल वीडियो को देखिएगा पूरा क्योंकि इंपॉर्टन्ट रहने वाला है जीएंपी में कितनी तेजी है कितनी गिरावट है या आपको आज इस वीडियो में बदा चलेगा तो इसलिए वीडियो को देखना आपको पूरा लेकिन उससे वेले अभी तक दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है 26 से 28 रुपीज का प्राइस बेंड है 535 शेर्स का दोस्तों लॉट साइज है कुलमलाकर 224 करूर का यह आई पियो है बी एसी एनेसी दोनों पर आपको यह लिस्ट भी होता हुआ देखने को मिलेगा जो अपी तक का दोस्तों सब्सक्रिप्शन निकल कर आया है वो अपने आप में काफी लाज जवाब है क्योंकि QIB पोशिन 145 गुना भर चुका है जिया 145 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है कुलमलाकर QIB जने 6504 करूर इस दिश्यों में डाल दी है H&I काटेगरी और आगे है 217 गुना H&I काटेगरी 200 सब्सक्राइब हो चुका है कुलमलाकर 7,318 करूर डाले है जिसमें बिग हैचनाइज ने 218 एं स्मॉल चनाइज ने 216 गुना रीटेल पोशन और यहाँ पर हम कैसकते बढ़या कर रहा है 51 तामस के आसपा सब्सक्राइब हो चुका है इन टम्स ऑफ मनी देखे 4000 करूर रीटेल ने भी डाल दिया है टोटल मलाकर यह 100 गुना से उपर है नहीं 113 गुना यह जो इशू है वो सब्सक्राइब हो चुका है कुल मलाकर 17,827 करूर के आसपस अभी तक इस इशू में आ चुके तो अपने आप में काफी दंदार सब्सक्रिप्शन है और आखरी दिने आज तो अभी तो अभी दो गंटे और बाकी है में जल्ली यह कह सकता हूं कि यह वन एड़ गंटे में कितना पैसा आता है यह देखने वाली बात होगी जब पाच बजे आज का डीटेल वीडियो आयागा जिसमें बात करेंगे सब्सक्रिप्शन की उपर तो इंपोर्टन वीडियो रहेगा और बचा हूँ बाकी का 251.56 करोड का ओफर फॉर सेल इसमें अपने इंप्लॉईस के लिए डिस्काउंट रखा है 27 रुपीज पर शेयर का और BAC, NAC दोनों पर इसकी आपको लिस्टिंग भी होती भी नजर आने वाली है जो भी तक का सब्सक्रिप्शन हैस में QIB जने तो कुछ पैसा नहीं लगाया लेकिन H&I काटेगरी मुर्दन 1.57 ताइम सब्सक्राइब हो चुकि है जिसमें कुल मिलाकर 1.21 times big H&I category and small chain 2.29 times subscribe हो चुकिए, कुल मिलाकर अभी तक H&I से 100 करोड के असपस आया है retail category दोस्तो 5.69 times subscribe हो चुकिए, अब जादा subscription क्यों दिख रहा है, reason simple है, 10% reservation है, इसमें retail के लिए retail के पास छोटा portion है, इसलिए 5.69 times के असपस subscribe हुई है, कुल मिलाकर 338 करोड अभी तक इस issue में लग चुके हैं, तो अपने आप में जो subscription है, वो हमको बढ़िया देखने को मिल रहा है कुल मिलाकर, पहले ही दिन fully subscribe हो चुका है, और कितना और पैसा आएगा यह देखेंगे आज के 5 बज़े वाले वीडियो में दोस्तो कल से नए IPO की opening होने वाली, जिसका नामे JG Chemicals, 5th of March और कल से 7th of March तक यह issue open रहेगा यह बाद धान रखेगा दोस्तो आज 4 March है और आज दोस्तो इसकी anchor book भी निकल कर आएगी तो कौन से anchor investors रहेंगे, वोंको पता चल जाएगा, 210 से 220 रुपे का दोस्तो इस company ने price band set करा है 67 शेद आपको कुल मिला कर मिलेंगे 251.19 crore का यह IPO है जिसमें से fresh issue है 165 crore का और बचाओ बाकिये का 86.19 crore का offer for sale, BAC, NAC दोनों पर इसकी listing हमको देखने को मिलने वाली है इसमें 50% reservation है दोस्तो QIVs के लिए 35% है retailers के लिए 15% है for the H&I category उसके बाद दोस्तो जो अगला IPO होता है उसका नाव है गोपाल नमकीन 6 मार्स है 11 मार्स के बीच में नया mainboard IPO open होने वाला है 1 रुपे की face value है 381 से 401 का price band है 37 shares का lot size है 6.5 crore का यह IPO है जिसमें से पूरा का पूरा offer for sale यानि कोई भी portion fresh issue नहीं है यह बाद ध्यान रखेगा 38 rupees per share का employee discount है कुल मिलाकर दोस्तो इसकी listing BSE, NSE दोनों पर हमको देखने को मिलेगी और इसके अंदर भी reservation 50% है QIB के लिए 15% है for the H&I and 35% है for the retail category अब बात करते दोस्तों चलिए अब grey market पे जो दोस्तो एक और 9.28 करोड का इस IPO का size है 65 rupees का price bend है और यह IPO जल्द open होने जा रहा है कब से 12 मार्च से next is प्रथम EPC projects इस NSE SME issue और 11 मार्च से open होगा 13 मार्च तक open रहेगा कुल मिलाकर दोस्तो 36 करोड का इस IPO का size है 75 rupees का इसका price bend है और almost grey market है 87% यानि इस देखे 90% का premium आप चल रहा है इस issue का तो let's see यह issue कितना बढ़िया कर पाता है grey market अपना पे दमदार है पुने stock blocking देखे एक BAC SME issue है इस बात का ध्यान रखेगा grey market बली 96% है बढ़ आपको एक बात बताता हूँ मैं कि BAC पे एक cap रहता है BAC पे cap क्या रहता है कि कोई भी issue 90% से उपड लिस्ट नहीं हो सकता है तो यह बली 96% का premium दिखा दे 100% का premium दिखा दे वो ठीक है बट listing का होगी only 90% पर तो यह है कि जो इसका band है उससे उपड यह list नहीं हो सकता है इसका नब यह कि 90% से उपड listing किसी भी हाल में नहीं हमको देखने को मिलेगी तो इस बात का द्यान रखना है यह issue बैसे open होने वाला है 7th of March से 12th of March के बीच में next is Kora Fine Diamond BAC SME issue और यह मास तर पार्च कोड का issue है क्योंकि इतना छोटा issue है तो grey market भी है पूरी पूरी अब यह भी देखे 90% के पास इसकी grey market है यानि यह भी अपने cap के पास जो इसकी limit है उसके पास list होता हुआ नजर आ सकता है मतलब full 90% पे listing हो सकती है बाकि 6 March से 11 March की वीच में नहीं है SME issue open होने वाला है BAC पर जो list होगा यह धहन रखिएगा जो cap के बात कर रहा हूँ या फिर मैं जो limit की बात कर रहा हूँ यह limit जो है वो only on BAC है NAC पर कोई BAC नहीं है यह सिर्फ limit है BAC पर तो जिनको नहीं पता है काफी लोग बुलेंगे NAC पर तो कितने भी उप्पर list होगाता है तो NAC पर कोई limit नहीं है BAC पर limit है इस बात का धिहान रखना नेक्स इस गोपाल स्नाक्स जिस अब को हमने उता है mainboard IPO है ग्रे मार्केट 30% पर stable है वैसे कोई खास यहां पर बड़ा fluctuation अभी हमको देखने को नहीं मिल रहा है इसकी ग्रे मार्केट जब खुली तो काफी fluctuate होगी थी बट अभी इतनी है श्रीकर्णी फैशन्स ग्रे मार्केट 132.16% पर stable है 227 रुपीस का इसका price band है 42.49 कड़ का इस IP का size है और यह नया SME इशू है जो 6 मार्च से 11 मार्च की बीच में open होने जा रहा है एक और दोस्तों में इनवड आई वे अभी हमने बात करी थी 22.62% का इसका current premium चल रहा है यह बात ध्यान रखिएगा Sona machinery एक NSE SME इशू है दोस्तों जो open होने वाला है from tomorrow that is 5th of March से 7th of March तक open रहेगा 51.82 करूर का इस IPO का size है 72 रुपीज का grey market है यह almost 50% का premium है और यह open होने वाला है from tomorrow we are infraspace एक NSE SME इशू जो आज से open हो है 4 मार्च से 6 मार्च तक open रहेगा 35% का इसका premium है और इस issue का दोस्तों grey market 20 sorry grey market 35% का है but size 20.40 करूर का है इसके बाद दोस्तों जो IP आता है वो है RKS Swami का grey market करेवन 31.25% पर स्टेबल है मुका प्रोटिन की grey market में काफी बड़ी तीजी देखने को मिल रही है 125% जी हाँ 125% इसका premium हो चुका है तो अपना आप में बहुत दमदार तीजी है हमको इसकी grey market में देखने को मिल रही है MVK Agrofoot एक NAC SM issue है जोस्तों जिसका आज आखरी दिन है 55 क्रोड का इस IPO का size है और 4% का premium है ये issue आज close हो जाएगा भारत आईवेज इनविट की grey market है 2% और listing होने वाली है दोस्तों इस IPO की 6 March को आज important day है ब्यूदा आज allotment है इस IPO का पूर flexi pack grey market हो चुकिए 177.46% उपर और listing होने वाली है 5th of March को यानि कल तो लेट सी कितने उपर ये list हो पाता है platinum industries इसकी भी listing है दोस्तों कल और premium है 50% का इस IPO listing day strategy का वीडियो ज़रूर आगा इस पर हम बात करेंगे कहां पर listing हो सकती है और वैसा है वीडियो एक exicom टेली सिस्टम्स पर भी आएगा इस पर हम बात करेंगे listing कहां पर हो सकती है इन दोनों mainboard IPOs की तो अलग-अलग वीडियो आएगा बाग याज भी इस metal की listing होई और grey market जो थी 114% की उसको सामने listing होती है 187% की वैसे grey market में अचानक से गिरावट हमको देखने को मिल गई थी grey market एक समय पर 150% 260% भी चल रही थी और listing होती है 187% तो more than what expected यहाँ पर आपको listing देखने को मिल तो अपने आपने congratulations जिन लोगों को भी ये issue लगा था सधाफ shipping की listing होई थी वैसे तो बट वो हो गई थी दोस्तों एक मार्च कोई तो उसके बाद हमने कर लिए तो इस वीडियो दोस्तों इतना ही था hopefully आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा अगर लगा तो like कर देना चनल से पहली बाद जोडियो subscribe कर देना thank you friends watching this video